आज मैं कोरियन कुर्ती की कटिंग बताऊंगी बहुत आसान तरीके से। कोरियन कुर्ती आजकल लोग बहुत ज़्यादा पहनना पसंद कर रहे हैं। कुर्ती की कटिंग मैं पेपर पे समझाऊंगी, बहुत ही इजीली पेपर पे समझ में आ जाएगी कटिंग। ये मैंने दो पेपर लिए हैं। ये पेपर की लेंथ इसलिए इतनी ज़्यादा है क्योंकि मैंने तीन न्यूज़पेपर जोड़ लिए हैं। इस पेपर की विड्थ है 27 इंच, इसकी लेंथ है जितनी हमारे पूरे इंच टेप की लेंथ है उतनी ही इसकी लेंथ है। ये मैंने दो न्यूज़पेपर लिए हैं। दोनों न्यूज़पेपरों को बिल्कुल एक बराबर करके बिछा लेंगे। एक बार इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, अच्छे से सेट कर देंगे। ये कोरियन कुर्ती मैं कॉलर वाली बना रही हूँ। सबसे पहले हम तीरे का मार्क लगाएंगे। तीरा है थर्टी इंच, थर्टी का हाफ हुआ सिक्स एंड हाफ इंच। ये कॉलर वाली कुर्ती है इसलिए वन इंच बढ़ाकर मार्क लगाएंगे। अगर ये बिना कॉलर की कुर्ती होती तो सिक्स एंड हाफ इंच पे मार्क लगाते। कॉलर वाली कुर्ती में वन इंच बढ़ाकर मार्क लगाया जाता है। सेवन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब इसकी आर्म होल लेंथ लेंगे। आर्म होल लेंथ है सेवन इंच, हाफ इंच बढ़ाकर मार्क लगाऊंगी। हाफ इंच जब कंधे गिराएंगे तो उसमें चला जाएगा और हाफ इंच कंधों की सिलाई में चला जाएगा। सेवन एंड हाफ इंच इसकी लेंथ ली है। इस मार्क को इस तरीके से सीधा कर लिया है। यहाँ पे भी इस तरीके से सीधी लाइन बना लेंगे। अब ये चेस्ट वाली लाइन हो गई। चेस्ट है इसकी 44 इंच, 44 का चौथाई भाग करेंगे तो आंसर आएगा 11 इंच। 11 इंच पे मार्क लगाएंगे। One and half inch margin लेंगे, वन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब चेस्ट वाले मार्क पे इस तरीके से इंच टेप को रखते हुए कमर का मार्क लगाएंगे। कमर का मार्क सेवन इंच पे लगाएंगे। जैसे नॉर्मल कुर्ती में कमर का मार्क लगाते हैं वैसे ही हमने इसमें भी लगाया है। इस मार्क को सीधा कर लेंगे। कमर तक तो इसकी मार्किंग नॉर्मल कुर्ती की तरह ही है। आगे इस कुर्ती में क्या चेंज होंगे वो अभी हम बताएंगे। कमर है इसकी थर्टी टू इंच, थर्टी टू का चौथाई भाग करेंगे तो आंसर आएगा एट इंच। एट इंच पे मार्क लगाएंगे। कोरियन कुर्ती पहनने के बाद बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। यहाँ से मार्जिन लेंगे, वन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। कमर वाले मार्क को चेस्ट वाले मार्क से मिला देंगे। इस वाले मार्क को भी इस तरीके से मिला देंगे। अब यहाँ तक की मार्किंग तो नॉर्मल कुर्ती की तरह ही थी। अब कमर वाले मार्क पे इस तरीके से इंच टेप को रखेंगे, टू इंच पे मार्क लगाएंगे। इस मार्क को सीधा कर देंगे। कोरियन कुर्ती में हिप का मार्क नहीं लगाते हैं। अगर किसी को कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर हम इसका शेप इस तरीके से देंगे तो सही डायरेक्शन नहीं आएगी। इसका सही शेप देने के लिए हम हिप का मार्क लगाएंगे जैसे हम नॉर्मल कुर्ती में लगाते हैं। कमर वाले मार्क पे इंच टेप को रखेंगे, सेवन इंच पे मार्क लगाएंगे। इस मार्क को सीधा कर लेंगे। आप लोग बोलेंगे अभी मैंने बोला था कोरियन कुर्ती में हिप का मार्क नहीं लगाते हैं, बस इसका सही शेप देने के लिए मैंने हिप का मार्क लगाया है। हिप साइज है 44 इंच, 44 का चौथाई भाग करेंगे तो आंसर आएगा 11 इंच। 11 इंच पे मार्क लगाएंगे। कमर वाले मार्क पे और हिप वाले मार्क पे इस तरीके से स्केल को रखेंगे।
और इस निशान को हम इस तरीके से मिला देंगे। ये मार्क हमें सिर्फ यहीं तक मिलाना है। इसका सही शेप देने के लिए मैंने हिप का मार्क लगाया था। आप चाहें तो बिना हिप का मार्क लगाए ऐसे भी मार्क लगा सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से मार्क लगाएंगे तो मार्क बिल्कुल परफेक्ट लगेगा। One and half inch margin लेंगे। इस मार्क को इस तरीके से मिला देंगे। अब इसकी लेंथ लेंगे। इस तरीके से ऊपर से इंच टेप को रखना है। 46 इंच इसकी लेंथ लेंगे। 46 इंच पे मार्क लगा दिया है। वन इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे। वन इंच पे मार्क लगाएंगे, क्योंकि इस कुर्ती में तुरपाई नहीं होती है, ऐसे ही सिलाइयाँ लगा दी जाती हैं फोल्ड करके कपड़ा। इस कुर्ती के जो चाक होते हैं वो बहुत लंबे होते हैं। चाक लंबे होने की वजह से ये कुर्ती बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। इन मार्कों को मैंने सीधा कर लिया है। अब इसका दामन लेंगे। इसका दामन है 11 इंच। 11 इंच पे मार्क लगाएंगे। वन एंड हाफ इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे। अब ये मार्क तो लग गए हैं। इस मार्क से दामन वाले मार्क को मिला देंगे। इस तरीके से इंच टेप को रखेंगे। इस तरीके से एक लाइन बना देंगे। मैंने आप लोगों को अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग स्टिचिंग भी सिखाई है, वो वीडियो भी इसी चैनल पे मिल जाएगी। अब इस वाले मार्क को भी इस तरीके से मिला देंगे। अगर किसी को कुछ भी सीखना है तो इंस्टाग्राम पे मेरे साथ पिक्चर शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम आर्म होल का शेप देंगे। इस तरीके से इंच टेप को रखेंगे। वन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब इस तरीके से इंच टेप को रखेंगे, इसका हाफ करेंगे, मार्क लगाएंगे। अब इन मार्कों को मिला देंगे। ये हो गया बैक आर्म होल का शेप। अब हम फ्रंट आर्म होल का मार्क लगाएंगे। वन इंच पे मार्क लगाएंगे यहाँ से। इस तरीके से स्केल की हेल्प से इस मार्क को यहाँ तक मिला देंगे। सारे ही मार्कों को मैंने डार्क कर दिया ताकि इजीली समझ में आ जाए। यहाँ से वन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब ये जो हमने मार्क लगाया था इसी मार्क से हम इसका शेप देंगे। इन मार्कों को मिला देंगे। ये हो गया फ्रंट आर्म होल का शेप। जितनी भी नेक की विड्थ रखना है उसी हिसाब से यहाँ मार्क लगाना है। अब हाफ इंच इसके कंधे गिराएंगे, हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। इन मार्कों को मिला देंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। पहले हम बैक वाले आर्म होल की कटिंग करेंगे, फिर इस तरीके से यहाँ की कटिंग करेंगे। अगर किसी को कुछ भी सीखना है तो इंस्टाग्राम पे मेरे साथ पिक्चर शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझसे बात भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरी इंस्टाग्राम आईडी Aamna boutique के नाम से है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम बैक वाले पीस को हटा देंगे, फ्रंट वाले पीस को अच्छे से बिछा लेंगे। फ्रंट वाले आर्म होल की शेप कटिंग कर देंगे। जब भी हम फ्रंट वाले आर्म होल की शेप कटिंग करते हैं तो बैक वाला पीस निकाल देते हैं। नेक की विड्थ लेंगे two and half inch, two and half inch पे मार्क लगाया है। नेक की लेंथ लेंगे थ्री एंड हाफ इंच, नेक की लेंथ फोर इंच भी ले सकते हैं। यहाँ से भी विड्थ लेंगे टू एंड हाफ इंच। ये हमारा कॉलर वाला नेक बनेगा। आप चाहें तो नॉर्मल नेक भी बना सकते हैं। वैसे कोरियन कुर्ती में कॉलर वाला नेक ही ज़्यादातर बनाया जाता है। अब इस तरीके से इंच टेप रखेंगे, हाफ करेंगे, मार्क लगाएंगे। अब इसी मार्क से नेक का शेप देना स्टार्ट करेंगे। बस इस तरीके से हमें गोलाई में नेक का शेप देना है। अब ये मार्किंग तो हो गई है, नेक की कटिंग कर लेते हैं।
अब ये कटिंग तो हो गई है, इसको ओपन करके दिखाती हूँ। ये इसका फ्रंट का पीस है, ये इसका बैक का पीस है। ये हम कॉलर वाली कुर्ती बना रहे हैं। कॉलर वाली कुर्ती में बैक के पीस में हम नेक कटिंग नहीं करते हैं। और अगर हमें बैक के पीस में नेक कटिंग करना हो तो सिर्फ हमें आधा इंच नेक कटिंग करना होता है, मतलब आधा इंच उसकी लेंथ लेना होती है। आप चाहें तो इस कुर्ती को फ्रंट से ओपन भी रख सकते हैं या चाहें तो बैक से ओपन भी रख सकते हैं। फिलहाल मैं इस कुर्ती को फ्रंट से ओपन रखूंगी। तो हमें कितना ओपन रखना है, यहाँ से मैं सिक्स एंड हाफ इंच पे मार्क लगा लूँगी। जहाँ तक हमने मार्क लगाया है वहीं तक हमें कटिंग करना है, बिल्कुल सेंटर से हमें कटिंग करना है। ये पेपर है इसलिए मैंने ऐसे ही सेंटर की कटिंग कर ली। अगर आप कपड़े पे कटिंग करें तो पहले प्रेस से क्रीज बना लें, फिर उसकी कटिंग करें। अब ये कटिंग तो हो गई है, इन पीसों को हटा देते हैं। स्लीव कटिंग करने के लिए ये मैंने सिंगल पेपर लिया है। इसकी विड्थ ली है ट्वेंटी सिक्स इंच, इसकी लेंथ ली है twenty one and half inch. मैं एक आस्तीन की कटिंग करके दिखाऊंगी, आप एक साथ दोनों आस्तीन की कटिंग कर सकते हैं। पेपर को एक बार फोल्ड कर लेंगे, बिल्कुल एक बराबर करके पेपर को अच्छे से सेट कर लेंगे। ये इसकी ओपन साइड है और ये इसकी फोल्ड साइड है। अब हम स्लीव की मार्किंग करेंगे। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं आस्तीन की विड्थ हमें कितनी लेना है। आर्म होल की लेंथ हमने सेवन एंड हाफ इंच ली थी, इसकी विड्थ हम वन इंच बढ़ा कर लेंगे। तो हम इसकी विड्थ लेंगे eight and half inch, eight and half inch पे मार्क लगाएंगे। इसकी विड्थ नाइन इंच भी ले सकते हैं। अब यहाँ से इसकी लेंथ लेंगे three and half inch, three and half inch पे मार्क लगाएंगे। अब इस मार्क को स्केल की हेल्प से इस तरीके से तिरछे में यहाँ तक मिला देंगे। अब इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे तिरछे में, इंची टेप को इस तरीके से फोल्ड करेंगे, इसका हाफ करेंगे, मार्क लगा लेंगे। फिर एक बार इंची टेप को फोल्ड करेंगे, मार्क लगा लेंगे। मार्कों को मैंने डार्क कर दिया है। अब यहाँ से हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। अब इन मार्कों को मिला देना है, इस मार्क से इस मार्क तक इसको मिला देना है।
वन इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे।
इन मार्कों को सीधा कर लेंगे, सीधी लाइन बना लेंगे। अब हम स्लीव की मोरी लेंगे, फाइव इंच पे मार्क लगाएंगे, one and half inch margin लेंगे। अब इस वाले मार्क को यहाँ तक मिला देंगे। इस तरीके से इंची टेप रखेंगे, लाइन बना लेंगे। बहुत ही इजी मेथड से स्लीव का शेप देना बताया है। अब इन मार्कों को मिला देंगे, इंची टेप की हेल्प से इस तरीके से मार्क लगा देंगे। जहाँ पे मैंने स्लीव का शेप दिया है वहाँ से मैंने वन एंड हाफ इंच का मार्जिन लिया था, वो मैं बताना भूल गई थी। पहले हम स्लीव का बैक शेप कटिंग करते हैं और यहाँ से भी कटिंग कर देंगे। अब हम स्लीव को ओपन कर लेंगे। अब फ्रंट शेप की कटिंग कर देंगे। देख सकते हैं स्लीव का शेप कितनी आसानी से और कितनी सफाई से आया है। मैंने एक स्लीव कटिंग की है, आप दोनों ही स्लीव एक ही साथ कटिंग कर लें। अब इसको हटा देते हैं, कॉलर की मार्किंग कर लेते हैं। कॉलर के लिए सिंगल पेपर लिया है, इसकी लेंथ फोर इंच है, इसकी विड्थ ट्वेंटी इंच है।
पेपर को एक बार फोल्ड कर देंगे। पेपर को मैं अपनी साइड रख लेती हूँ। इस तरीके से ये इसकी ओपन साइड है और ये इसकी फोल्ड साइड है। एक सीधी लाइन बना लेंगे। कॉलर की मार्किंग करना बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी। मैं सिर्फ एक तरीका बता रही हूँ कॉलर कटिंग करने का। मैं सिक्सटी एंड हाफ इंच का कॉलर कटिंग करूंगी। कुर्ती की जब हम कंधे स्टिच कर लेते हैं, फिर उसके बाद गले की गोलाई नापते हैं, फिर वो जितनी भी आती है फिर उसी हिसाब से कॉलर की विड्थ रखते हैं। आज मैं आपको सिक्सटी एंड हाफ इंच का कॉलर कटिंग करना बताऊंगी। बिल्कुल इसी तरीके से किसी भी साइज का कॉलर कटिंग कर सकते हैं। सिक्सटी का हाफ हुआ एट इंच, एट इंच पे मार्क लगाऊंगी। हाफ इंच कम करके कॉलर की मार्किंग कर रही हूँ क्योंकि हाफ इंच कॉलर खुद ब खुद बढ़ जाएगा। ये मैंने एट इंच पे मार्क लगाया। इस तरीके से इंच टेप को रखेंगे, एक बार फोल्ड करेंगे, सेंटर में मार्क लगाएंगे, इस मार्क को सीधा कर लेंगे। अब हम यहाँ पे इंच टेप को रखेंगे, एक बार इंच टेप को फोल्ड करेंगे, मार्क लगाएंगे। इसी मार्क पे हमें तीन पॉइंट का मार्क लगाना है। पहले हम एक पॉइंट बना लेंगे, फिर दूसरा पॉइंट बना लेंगे, फिर तीसरा पॉइंट बना लेंगे। यहाँ से इस मार्क को सीधा कर देंगे। इस वाली लाइन पे इंच टेप को रखेंगे, वन इंच टू पॉइंट का मार्क लगाएंगे। देख सकते हैं वन इंच टू पॉइंट इतना होता है। इस मार्क को डार्क कर देती हूँ ताकि किसी को समझने में प्रॉब्लम ना हो। अब इस वाले मार्क को ये पॉइंट वाले मार्क से मिलाएंगे और इस पॉइंट वाले मार्क को यहाँ तक ले जाएंगे सेंटर तक। सेंटर वाले मार्क पे इंच टेप को रखेंगे, वन इंच टू पॉइंट का मार्क लगाएंगे। यहाँ पे भी वन इंच टू पॉइंट का मार्क लगाएंगे। यहाँ तक तो हमारा मार्क बिल्कुल स्ट्रेट लगेगा। इस वाले मार्क में इंच टेप को रखेंगे, वन इंच टू पॉइंट का मार्क लगाते जाएंगे। ऐसे ही हमें इस मार्क पे इंच टेप को रखते जाना है, वन इंच टू पॉइंट का मार्क लगाते जाना है। बहुत ही आसान है कॉलर की मार्किंग करना, बस वीडियो को एक बार ध्यान से देख लेना है, खुद ब खुद चीज़ें समझ में आ जाएंगी। कटिंग स्टिचिंग काफ़ी आसान होती है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। अब यहाँ से इस तरीके से इंच टेप को रखा है, हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। इस मार्क को इस तरीके से यहाँ पर मिला देंगे। अब बस ये कॉलर की मार्किंग हो गई है। मार्कों पे कटिंग कर लेंगे। मैंने कटवर्क के बहुत प्यारे प्यारे डिज़ाइन सिखाए हैं, अगर वो वीडियो नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वीडियो देख सकते हैं। हमारे चैनल का विजिट करेंगे तो सारी ही वीडियोस मिल जाएंगी। अब ये कॉलर की कटिंग भी हो गई है, इसको ओपन कर लेते हैं। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कौन सी साइड इसकी ऊपर की साइड आएगी कॉलर की और कौन सी कॉलर की साइड नीचे की साइड आएगी। इस तरीके से कॉलर को रखे देखेंगे तो खुद ब खुद पता चल जाएगा। देख सकते हैं ये गलत साइड है, इस तरीके से रखेंगे तो कॉलर बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अब ये जो कॉलर की ऊपर की किनारी है ये ऊपर की साइड आएगी, इस पे यू बना देते हैं क्योंकि ये ऊपर की साइड आएगी, इसे हमें पहचान रहेगी। और इसकी जो नीचे की किनारी है वो कुर्ती में अटैच होगी। इस तरीके से कॉलर को रख के देखेंगे तो खुद ब खुद समझ में आ जाएगा इसका शेप कैसे आएगा।
बस हमें इसको इस तरीके से रखना है। इसका शेप कितना प्यारा आया है कॉलर का। एक बार मैं इसको नाप कर इसकी विड्थ चेक करा देती हूँ। कॉलर तिरछा होने की वजह से थोड़ा सा बढ़ ही जाता है। तो कॉलर की विड्थ हमें चाहिए थी सिक्सटी एंड हाफ इंच की। तो हम इसको नाप कर चेक कर लेते हैं ये सिक्सटी एंड हाफ इंच है या नहीं। एक बार इसको चेक ज़रूर करना होता है। देख सकते हैं दो तीन पॉइंट इसकी विड्थ बढ़ गई है। तो हमें क्या करना है, इसको हल्का हल्का सा साइडों से कट कर लेंगे। दोनों ही साइडों से बस हमें थोड़ा सा ही कट करना है। कॉलर बिल्कुल भी छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए। कॉलर हमें एक एक पॉइंट बिल्कुल बराबर रखना होता है। जैसे हमें सिक्सटी एंड हाफ इंच का कॉलर चाहिए है, ना एक पॉइंट ज़्यादा होना चाहिए और ना ही एक पॉइंट कम होना चाहिए। अब मैं फिर से एक बार इसकी शेप दिखा देती हूँ आप लोगों को, इसकी शेप चेक करा देती हूँ। देख सकते हैं इसकी शेप बिल्कुल वैसे की वैसे ही है जैसी थी। हमने इसको पहले भी हाफ इंच कम रखा था और ये अब भी थोड़ा सा बढ़ ही गया था। एक बार फिर से नाप कर चेक कर लेते हैं। अभी हमारा कॉलर सिक्सटी एंड हाफ इंच का आ गया है। अगर आप चाहें तो इस कॉलर की शेप गोलाई में भी रख सकते हैं, यहाँ से इसमें गोलाई भी दे सकते हैं। ये कॉलर लगने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। फैशन डिज़ाइनर्स अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।